और अभी हम चली रहे हैं, थोड़ा सा हमने एंटर्टेन्मेंट किया उपर, तो हमको टाइम का खायाल ही नहीं रहा, कुछ नजर भी नहीं आ रहा है, चुली यह जंगल है, यह थोड़ा सा गना जंगल है, तो इसलिए हम आपको दिखाते हैं, कि इंसान को अगर देर भी हो ज चाहिए, बिल्ब कुल भी किसी भी सूरत हाल में इंसान को डर्ना नहीं चाहिए, चाय प्रचुम् भूग सी गासां, आधस ने करके इसी हूँ है, आधस ने कर लिया है, कि इस दिन के दो बज चुके है, तो हमने डिसाड कर लिए कि यहां से हम ट्रैकिंग जाएंगे, बु वो भी हमने स्टार्ट किया है शार शाली से हमको जाना है वो सुर्वन टाप है वो सुर्वन है यह सबसे ब्यूटिफुल प्लेस मानी जाती है डिस्टिक पुल्वामा में वाहिद एक जगा है जो ट्रेकिंग के लिए बहुत ही मैशूर है लेकिन सुबह सब्सक्राइब करेंगे हम यह जो पुलीस है यहां पे खुजिर कम्मुनिटी की कुछ लोग यहां आते हैं और दो तीर महीने यह स्टे करके वापस जाते हैं अब लांच करेंगे अब लांच करने के बाद फिर से हम निकले हैं अपनी मंजिल के उप पहाड़ो के दामन में एक छोटा सा चिश्मा निकर रहा है इस मुस्तरवन के पहाड़ में उरे को पानी काम है पर बहुती साफ पानी है जाकिर पढ़ते हो किस क्लास में बढ़ते हो पांच में में खट तचा ठीक ठाक सर्दी ये घर्मी ये बारिश दूप ये चेहरा ये कद्व और ये रंगो रूप दरिंदू चरिंदूं पे काबू दिया तुझे बाई दे के कि बाजू दिया पहन दी तुझे और शिरी के सफर ये रिष्टे ये नाते गराना ये गर्ड के अवलाद भी धी दिये जैन अलिफ लांव मीम काफ और आइन गैंड מחण कि ये अकल जहानत शेर नजर कि जवस्तीजिस हरा ये केस्टि ये तर्र और उस्पर किताबे हदायत बी इदी नभी विखुतारे शरियत बी नभी भी उतारे शरियत बी गर्ज ये सभी हैं तेरे लिए पतातूने किया है मे अब हम पहुंच है तो यहां का विव जो है बहुत ही खुप सूरत विव है दिल को छू लेने वाला विव है और मजा बहुत है क्योंकि हम ने सुचा था कि हम नाइट स्टे करेंगे क्योंकि हमारे साथ जो जाहिद भाई है मिराज तो इसकी पहली टुप थी तो हमने पहले नाइट स्टे नहीं कर सकते हैं यहां पर क्योंकि यहां पर थोड़ा पानी की कलत है और यह जो जगह है वो यह जगह बहुत ही खुप सूरत है देखो हमारे पीशे का जो विव है न तो यह देखो कि ग्रीन लश यह है मीडोव है तो और डिश्टिक पुलवामा में यह सब से खूबसूरत और ट्रैकिंग के लिए सबसे अच्छी प्लिएस है कि इसका जो ट्रैक पॉइंट है जो जहां से ट्रैक पॉइंट स्टार्ट होता है वो शार शाली से होता है और तकरीबन सोला किलो मीटर ट्रैक डिस्टेंस होगी पर यहां जब हम पहुंचते हैं तो फिर यहां जब हम देखते हैं तो ऐसा लगता है कि इनसान को सारी थकावट ना भूल जाता है और हमारे पीछे जो व्यूव है वही बहुत ही खूबसूरत है अभी दूप हैं बहुत ज्यादा बुस्तुर्वन से सब कुछ नजर आ रहा है अंदर आई जहलिंबी, अवंतिपोरा, ट्राल, मिडोरा और बहुत सारे खाओं नजर आ रहे हैं और व्यूभी बहुत ही खूबसूरत है हमारे कुछ बाई भी है जो त्राल मिडोरा से आया है और देखो उतने बड़े भी नहीं है देखो जजबा क्या होता है ट्रेकिंग का हमने अपने छोटे भाईयों के संचाइपी है जो के त्राल मिडोरा से है जो को बहुत ही खूबसूरत वियों नजर आ रहा है आप देखिए और वहां से जो छोटा सा पॉंड नजर आ रहा है चुली पॉंड नहीं है तो जो बारिश का पानी है इसी में जाता है तो देखो नेचरल ब्यूटी देखिए आप कितना खूबसूरत ही इसको किसी नहीं नहीं बनाया है यह उपर वाली की देन है और यह जंगल में कौन बनाएगा इसे इसलिए कुद्रत को हम ज्यादा लाइक करते हैं जो उपर वाला कर सकता है वो किसी के हाथ में है आप देखो कितना खूबसूरत हैं यहां से भी जो ग्यूव हैं बहुती ब्यूटीफ। यह हम गर की तरह वापस जा रहे हैं तो हमने देखा यहां पर इंजॉइबी क्या बहुती मजा है सबसे अच्छी प्लेस है और अब गर की तरह वापस जा रहे हैं थोड़ा साल से गुजारना है वो भी अन्वेरे में क्यूंकि अभी लेट हुआ है वो जल्दी निकलना चाहिए तो और अभी हम चली रहे हैं थोड़ा सा हमने एंटर्टेन्मेंट किया उपर तो हमको टाइम का खयाल ही नहीं रहा यह फोन के सहरे हमारे बस लाइट थी नहीं अब फोन क सा डर भी लगता है पर जंगल ना बहुत ज़्यादा गना है कुछ नजर ही नहीं आ रहा है सामने से तो अब हम सेल फोन के लाइट के सहरे चर रहे हैं कुछ नजर भी नहीं आ रहा है तो यह जंगल है यह थोड़ा सा गना जंगल है तो इसलिए हम आपको दिखाते हैं कि इ किरिन को इसे हैं speaksique लाई Pम्राण को अविल्कुल भी किसी भी सूरत हाल में इन्सान को डरना नहीं चाहिए नाइट मैं आजी बालब नाइट में हम ट्रैकिंग्क कर रहे हैं रात में पहरी बार बार गख कर रहे है अंधहरे में सिल्फोन इस्कीमाल करके हमने ट्रेकिंग कर ली